अ, नमस्कार। अ, मैं सुदर्शन बैस, एक EPS 95 पेंशनर का बेटा, अ, समस्त पैंसठ लाख EPS 95 पेंशनर्स की ओर से मैं आज अ, भारत के लोकसभा के विपक्ष के नेता अ, आदरणीय अ, श्री Ghulam Nabi Azad सर जी से आज कुछ बात करना चाहता हूँ और कुछ रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि सर अ, अगर आप EPS 95 पेंशनर्स की केस ओपन करके देखेंगे तो उस टाइम पे कांग्रेस सरकार में थी, अ, भारत सरकार में कांग्रेस उस टाइम पे थी सत्ता में। तो सर अगर अ, फैमिली pension स्कीम 1971 अगर निकालेंगे और फैमिली अ, और एम्प्लॉय pension स्कीम उन्नीस सौ पचानवे अगर आप निकालोगे तो आपको पता चलेगा कि सर दोनों भी pension स्कीम लाने वाली भारत सरकार थी सर। लेकिन बदकिस्मती देखिए सर कि भारत सरकार की वो गलत रणनीतियों के चलते भी उसकी खामियाजा अगर किसी को भुगतना पड़ा तो वो EPS 95 पेंशनर थे सर। पूरी जिंदगी गरीबी से निकाली सर इन्होंने, पूरी जिंदगी गरीबी से निकाली। आज बात करते समय मेरे को बिल्कुल बिल्कुल बेखौफ तरीके से बात करना लगता है सर, क्योंकि जिसका नुकसान होता है, जिसे दर्द होता है, उसे पता होता है कि वो किससे बात करना चाहिए। अगर अगर यहाँ पे अगर बात करने का अभिव्यक्ति मिलेगी नहीं तो फिर हम कैसे अपने देश की तरक्की कर पाएँगे सर। सर भारत सरकार मैटर नहीं करता है कौन सी पार्टी उस समय सरकार में थी सर, मैटर ये करता है कि देश के जनता का नुकसान हुआ है या नहीं। पैंसठ लाख परिवार अंधेरे की छाया में अपना पूरा जीवन व्यतीत करते करते रोज अंदर ही अंदर घुट के जीवन जी रहे हैं सर, लेकिन अभी तक इन गरीब पेंशनरों को न्याय नहीं मिला है सर। हमारी एक ही मांग है सर कि गलत कौन है क्या सही है ये हम इंक्वायरी नहीं चाहते, हम यही चाहते हैं सर कि गरीब पेंशनरों को जल्द से जल्द न्याय मिले सर। और EPFO, आज तक EPFO ने किसी भी गरीब पेंशनरों के हक में आज तक कोई काम नहीं किया है सर। चाहे तो वहाँ पे आप इंक्वायरी कमीशन लगा लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि गरीबों के साथ कितना शोषण हुआ है सर। सर जब भी भारत में आपदा आती है, नेचुरल कैलामिटी आते हैं सर, और अन्य कोई समस्याएँ आती है, तो भारत का सत्ताधारी और विरोधी पक्ष एक हो जाते हैं सर, और अपने राष्ट्रहित के बारे में सोचते हैं, अपने राष्ट्र बचाव के बारे में सोचते हैं। क्या सर ये पैंसठ लाख परिवार आपके परिवार नहीं है? क्या ये पैंसठ लाख जो EPS 95 पेंशनर है, जो अंदर ही अंदर घुट के अपना पूरा जीवन व्यतीत करते आए हैं, क्योंकि इनके पास ना दूरदृष्टि थी, ना ही इनके पास पॉलिटिकल ताकत थी सर। इनका सामाजिक बहिष्कार हुआ है, इनका राजनीतिक बहिष्कार हुआ है, इनका आर्थिक शोषण हुआ है सर। इनकी आवाज पूरी तरह से मजदूर यूनियनों ने, चाहे वो इंटक हो चाहे भारत मजदूर संघ हो, इन्होंने कभी भी उठने नहीं दी सर, और उसी के चलते इनका पूरा जीवन अस्त व्यस्त हो चुका है सर। सर मैं ये एक बात कहना चाहता हूं, आप भारत सरकार की गलत रणनीतियों को हमेशा वहां पर दांव पे लगाते हो, वहां पर आप वहां पर आप निशाने पे पकड़ते हो सर। लेकिन आज आपको क्या करना है सर, आज आपको भारत सरकार को वहां पे आंखें खोलनी है और इन गरीब पेंशनरों को अब तो भी न्याय मिलना चाहिए सर। आप गलती करो या भारत सरकार, अभी भारतीय जनता पार्टी गलती करे सर, लेकिन नुकसान हमेशा गरीब पेंशनर भोग रहे हैं सर। भारत के अंदर जो भी हो रहा है, ये जो आर्थिक शोषण हो रहा है, ये बड़े-बड़े राजनीतिक दलों की लापरवाही कहूं या अज्ञान कहूं या करप्शन कहूं सर, इसके चलते ये गरीब जनता को खामियाजा भुगतना पड़ रहा है सर। क्या गलती थी सर हम EPS 95 पेंशनर्स की, क्या गलती थी? अपनी 30 साल 35 साल ईमानदारी से पसीना बहा के, खून पसीना बहा के अपने बाल बच्चों को गरीबी की चौखट में रखते हुए, उन्हें मर्यादाओं के अंदर जगाते हुए हम नौकरी किए सर। लेकिन राष्ट्र के निर्माण में, जीडीपी के योगदान में जो हमारा खून पसीना लगा है सर, उसका मोबदला हमें नहीं दिया गया सर, और हम इस गरीबी की चौखट में आज भी अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं सर। हालांकि हमने इस राष्ट्र में अपना पूरा योगदान बड़ी ईमानदारी से दिया है सर। आत्मसम्मान हर भारतीय का अधिकार है सर, लेकिन हमारा आत्मसम्मान पूरी तरह से छीन लिया गया सर। हमने हमने कोई करप्शन नहीं किया सर, हम किसी भी करप्शन में नहीं है, हम कोई राजनीतिक दलों से आ, जुड़े हुए भी नहीं है सर। कौन सरकार में आता है इससे भी हमें लेना देना नहीं सर। हम बस यह चाहते हैं कि भारत सरकार देश के जनता का कल्याण करे, उनके बाल बच्चों को गरीबी की चौखट से निकाले और उनके आगे आने वाले पीढ़ियों को क्रांति की जगह संशोधन का मौका मिले। लेकिन मेरे देश का दुर्भाग्य है, आजादी के पहले भी क्रांति करनी पड़ रही थी और आजादी मिलने के बाद में 73 साल होने के बाद भी क्रांति की ही भाषा करनी पड़ रही है सर। अभी और कितने पीढ़ियां ऐसे ही बर्बाद होंगे सर। मेहनत करके भी अगर 30 साल 35 साल सर्विस करके अगर कोई इंसान आत्मनिर्भर नहीं है तो ये भारत की गरिमा के ऊपर ये लांछन लगने वाली बात है सर। ये बहुत बुरी बात है सर। लोक प्रतिनिधियों को जिस तरह से आत्मसम्मानित किया जाता है, उन्हें जिस तरह से pension दी जाती है, उन्हें जिस तरह से महंगाई की बढ़ोतरी मिलती है सर, हम गरीब EPS 95 पेंशनर्स को उससे दूर रखा गया सर। क्या गलती थी सर? मैं यही पूछना चाहता हूं विपक्ष के नेता माननीय श्री Ghulam Nabi Azad सर जी से कि आप उस समय सरकार में थे और आज आप विरोधी विरोधी नेता हो सर। आज आपका दायित्व बनता है कि आप भारत सरकार से हमें न्याय दिलाने के लिए अपना पुरजोर विरोध करें और वहां पे भारत सरकार को जगाने की कोशिश करें सर। पिछले छह साल छह सालों से हम भारत सरकार की ओर आशा भरी नजरों से देख रहे हैं, लेकिन अभी तक गरीब पेंशनरों को न्याय नहीं मिला सर। रोज गरीब पेंशनर मर रहे हैं सर, कितनी कितने जिल्लतों के साथ वो जीवन गुजार रहे हैं, लेकिन ना भारत सरकार सुधरती है ना विरोधी पक्ष सुधरता है सर। मैं एक ही मांगता हूं, भारत के पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी ने जो आत्मनिर्भर भारत का जो नारा दिया है, विपक्ष की ओर से वहां पे भारत के पंतप्रधान को निवेदन किया जाए, रिक्वेस्ट की जाए कि यह आत्मनिर्भर भारत की शुरुआत EPS 95 पेंशनर्स के साथ होनी चाहिए सर। सर, अ, राजनीति के कई ढंग होते हैं सर, मुझे पता है राजनीति, मैं परिस्थिति से राजनीति सीखा हूं सर, मैं गुरुकुल से राजनीति सीखा हूं सर। मैं जानता हूं कि अगर राजनीति, अगर राजनीति किसी के परिवार पे की जाए तो वो परिवार विनाश की ओर चला जाता है। वैसे ही अगर राजनीति गरीबों के भविष्य के साथ की जाए तो आने वाली नस्लें भिखारी हो जाती है सर, गरीबी की चौखट में जीवन जीती है, मेहनत करके भी वो आत्मसम्मानित तरीके से जी नहीं सकती है सर। ये भारत के गरिमा के लिए लांछन लगाने वाली बात है सर। आप देख लीजिए, आप भारत का इतिहास देख लीजिए सर, भारत को फैमिली pension स्कीम लाने वाली भारत सरकार, भारत के अंदर एम्प्लॉय pension स्कीम लाने वाली भारत सरकार, लेकिन उसका खामियाजा किसी को भुगतना पड़ा तो वो मजदूर थे सर। भारत सरकार, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, इन दोनों ने भी अच्छे दिन भोगे हैं सर। आपको बुरा लगने दीजिए, मेरे को यहाँ पे कोई पॉलिटिकल पार्टी मैटर नहीं करती है। When I am talking about the country, when I am talking about the people of the country, then I am completely talking about the people of the country. I am only talking about the respect of the people. अगर भारत के जनता की रेस्पेक्ट आप रख नहीं सकते हो, चाहे वो भारत सरकार हो चाहे विरोधी पक्ष हो, तो यहाँ पे हमें पूरी तरह से अपनी मर्यादाएं तोड़कर यहाँ पे भाषा करनी पड़ेगी सर। बहुत दर्द से भाषा कर रहा हूं सर। मैं भी चाहता हूं भारत सरकार का नाम हो, मैं भी चाहता हूं विपक्ष का नाम हो सर, लेकिन ऐसे नहीं होता है दिन पे दिन पेंडिंग डाल के उन गरीबों की मौत का तमाशा देखा जाए टीवी के ऊपर। सर आपका नुकसान होता है, आप बीमार होते हैं, आपकी मौताएं होती है, टीवी पे पूरी तरह से आपको सम्मानित किया जाता है, लेकिन जो पेंशनर, गरीब पेंशनर मर रहे हैं सर, उनको तो कोई सम्मानित नहीं किया जाता। क्या हो रहा है, उनका न्याय पेंडिंग रहने दो, उन्होंने वैसे भी देश के लिए कोई निर्माण, ये बदलना चाहिए सर। ये वीआईपी नेचर पूरी तरह से मैं खत्म करके रहूंगा सर, चाहे मेरी पूरी जिंदगी खत्म हो जाएंगी तो भी चलेगा। ये विरोधी, ये जो ये वीआईपी के लिए अलग से दर्जा, गरीबों के लिए अलग से दर्जा जो है ना, यही देश को खंडाल कर रहा है सर। ये पूरी तरह से लोगों का आत्मसम्मान नष्ट कर रहा है। आप लोगों के परिवार, आप लोगों का मान, आप लोगों का देश में योगदान, ये हमेशा से ऊपर का रहा है और गरीब जनता का योगदान हमेशा से नीचे का रहा है। उनके साथ भेदभाव होता आया है, ये दिख रहा है। ये पूरी तरह से आप लोगों ने जो वातावरण बनाया है ये पूरे देश के सामने है। आप कितना भी अपने आप को छुपाओगे, आप अपने आप को सम्मानित करोगे, लेकिन आपकी इज्जत दांव पे लग चुकी है सर। आप भारत की जनता एक बार ना एक बार आपको सवाल करेंगी सर, क्या फायदा सर? आपकी गलती थी, कांग्रेस पार्टी सरकार में थी, लेकिन खामियाजा हम गरीबों ने भुगता है। इंटक कमा के करोड़पति बन गया, इंटक का आज भी नाम है, क्यों नहीं बंद करते इंटक को? पूरे भारत में से इंटक को बंद कर दो, जो गरीबों के ऊपर शोषण किया है उस इंटक को पूरी तरह से बंद कर दिया जाए।
और वो इंटक जो चाहे मेरे को बद्दुआएं दे, मेरे को मंजूर है सर। क्या किया है आज तक इंटक ने इस गरीब पेंशनरों के लिए? क्या किया है इंटक ने? नैक कमेटी लड़ रही है सर, जो नैक कमेटी मजबूरी में बनाई गई। माननीय कमांडर अशोक राउत सर जी को आप पूछिए कि उन्होंने किस मजबूरी में नैक कमेटी बनाई है। वो कोई नेता नहीं है, उनका कोई दायित्व नहीं है, वो कोई पेंशनर नहीं है कि EPS 95 पेंशनर नहीं है कि वो खुद के लिए लड़ रहे, वो गरीब पेंशनरों के लिए लड़ रहे। देश में इतने पॉलिटिकल पार्टीज होने के बावजूद भी नैक कमेटी का गठन करना पड़ता है। इसका मतलब जितने भी राजनीतिक दल है वो सिर्फ सत्ता में आना चाहते हैं, अपनी कुर्सियां बचाना चाहते हैं, चुन के आना चाहते हैं, जनता के जान पे चुन के आना चाहते हैं, लेकिन जनता को न्याय दिलाना, जनता के आत्मसम्मान के प्रति लड़ना उनका कोई दायित्व नहीं है सर। वो जनता गरीबी में मर के, गरीबी में जीते जीते मर जाए, लेकिन आप लोगों को कुछ नहीं, क्योंकि आप लोग वीआईपी लोग हो, आपने पुण्य किए हैं देश में, तब जाके आपको वीआईपी नेचर मिला है। और आपको और आपके परिवारों को हम हर तरह से सुरक्षा मिलनी चाहिए, इज्जत मिलनी चाहिए, लेकिन हम गरीबों को कोई इज्जत नहीं मिलनी चाहिए सर। और हम इसके क्रेडिट है, हमने जो मीडिया को, आज मीडिया जो आप नेताओं की जो लाचारी कर रहा है, इससे साबित हो रहा है कि देश के जनता के लिए मीडिया कुछ काम नहीं करता है। मैं, मैं पूरी तरह से रजत शर्मा जी का निषेध करता हूं, जो वीआईपी परिवारों को अपनी, अपनी नौकरी करते हैं, उस रजत शर्मा का पूरी तरह से पुरजोर विरोध करता हूं। और राष्ट्र निर्माण में उस इंसान का कोई योगदान नहीं है सर। ऐसे मीडिया को मैं धिक्कारता हूं सर, पूरी तरह से धिक्कारता हूं, जो गरीब पेंशनरों के लिए नहीं तो अमीर लोगों के तलवे चाटते हैं, ऐसों का पूरी तरह से पुरजोर विरोध करता हूं। आज, आज आपा खोने का रीजन क्या है सर? दिन पर दिन आप लोगों का समय इंपॉर्टेंट है, लेकिन गरीब पेंशनरों का समय कोई इंपॉर्टेंट नहीं सर। आपसे ज्यादा योगदान है सर, 30 से 35 साल नौकरी की है सर उन लोगों ने, उन्होंने कभी क्रेडिट नहीं मांगा सर। आपको तो भी देश के जनता ने सम्मानित किया है, आपको बंगले दिए हैं सर, आपका नाम होता है, आपको पैसा मिलता है, आपको हर फैसिलिटी देश के तरफ से। देश की जनता भिखारी मरेंगी, आंख के ऊपर कपड़ा नहीं रहेगा, भूखे पेट सोएंगी, लेकिन आपको हर वीआईपी फैसिलिटी दी जाती है सर। लेकिन गरीब जनता को अगर वो मर भी जाते हैं तो काला कुत्ता तक नहीं पूछता है सर उनको। ठीक है, हम लोगों को यही होना चाहिए सर, हम वीआईपी पैदा होने चाहिए थे, हम वीआईपी पैदा होने चाहिए थे, तब जाके हमारा मान सम्मान होता था सर। आज जो वीआईपी नेस और ये गरीबी के अंदर जो खाई खड़ी की है आप लोगों ने, ये आप लोगों को अपने गलतियों का एहसास मरते समय तो भी होना चाहिए सर, अभी नहीं होगा। बहुत बुरा लग रहा है सर, बार बार कांग्रेस पार्टी, मैंने कांग्रेस पार्टी को कोई निवेदन नहीं करना चाहता हूं। कांग्रेस पार्टी देश के लिए काम करती है क्या या करते आई है, ये कांग्रेस पार्टी की गरिमा अब लग चुकी है दाव के ऊपर। पूरी देश की जनता देख रही है सर, किस तरह से आप लोग सत्ता बना, सत्ता में आने के लिए लड़ रहे हो, वो सत्ता में बने रहने के लिए लड़ रहे, लेकिन गरीब पेंशनर अपना घर चलाने के लिए लड़ रहा है। तीस पैंतीस साल नौकरी करके उसका जो बलिदान दिया है उसने, उसने जो संघर्ष किया है, आप लोग सत्ता में आने के लिए कर रहे हो, वो सत्ता में बने रहने के लिए कर रहे हो, लेकिन जनता के लिए कोई काम नहीं कर रहा है सर। अभी तो भी आंखें खोलिए सर। हम चाहते हैं विपक्ष के नेता को सल्यूट करना चाहते हैं, हम भारत के पंतप्रधान को सल्यूट करना चाहते हैं। जैसा नैसर्गिक आपत्ति आती है उस टाइम पे आप सब लोग एक हो जाते हो, आज गरीब पेंशनरों के लिए एक हो जाइए और जल्द से जल्द इन गरीब पेंशनरों को न्याय दिलाइए सर। यही आपका प्रथम कर्तव्य है। पांच महीने से आप लोगों ने देश बंद करके देश के जनता का जो समय बर्बाद किया है, ये पूरी देश की जनता देख रही है सर। मत कीजिए, आपके हाथ में सत्ता है, आपके हाथ में ताकत है, उसका मिसयूज करना बंद कर दीजिए सर। गरीबों के हिसाब से भी सोचिए, आपके अकेले के परिवार नहीं है, आपके अकेले की सेल्फ रेस्पेक्ट नहीं है, दूसरों की भी सेल्फ रेस्पेक्ट है सर। समझने की कोशिश कीजिए, इंसान बन जाइए सर। मोहब्बत बहुत है, अगर आप लोग इंसान बन जाओगे तो मोहब्बत ही मोहब्बत है। आप लोग अगर इंसान बन जाओगे तो रेस्पेक्ट ही रेस्पेक्ट है। गिव रेस्पेक्ट टेक रेस्पेक्ट है सर। अगर आप गरीब जनता को रेस्पेक्ट दोगे आपको रेस्पेक्ट मिलेगी सर, डेफिनेटली रेस्पेक्ट मिलेगी। हम, हमारे अंदर संस्कार है, हम गरीब है लेकिन हमारे अंदर संस्कार है सर। हमारे को कोई शासकीय फैसिलिटी नहीं मिलती है सर। किस तरह से किस राजनीति के हम शिकार बने हैं यह हमारी आत्मा जानती है कि किस राजनीति के हम शिकार बने हैं, लेकिन फिर भी हम लोग आपका मान करते हैं सर, फिर भी आपको हम तवज्जो देते हैं सर कि हम गरीब पेंशनरों को आप न्याय दिलाइए सर। तीस साल पैंतीस साल काम करके हम पिछले बीस सालों से हजार रुपए pension ले रहे हैं सर। आप देखिए लोक प्रतिनिधि कितने pension लेते हैं सर। ये कैसी खाई खड़ी की है, ये कैसी अमीरी गरीबी की खाई खड़ी की है। इंसान को इंसान बनने के ऊपर शर्म हो रही है। आज मेरे को मेरे गरीबी पे शर्म हो रही है क्योंकि मैं ये पैंसठ लाख परिवारों को न्याय नहीं दिला सक रहा हूं। हो गया है, हमारा समय खत्म होता रहा है, दिन ब दिन हम मौत की ओर बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन कम से कम हमारा दायित्व है कि देश के जनता को जगा के मरे और भारत सरकार को और विरोधी पक्ष को अभी तो भी राजनीति छोड़ के देश के जनता के लिए काम करने के लिए, उनके भविष्य के लिए काम करने के लिए, उन्हें प्रोत्साहित करने का, उनकी आंखें खोलने का हम काम करेंगे सर। वही काम कर रहे हैं, दिन पर दिन पेंडिंग डाला जा रहा है सर। ठीक है, आप लोगों को जो अच्छा लगता है आप लोग कीजिए। मीडिया का जिस तरह से आप लोग दुरुपयोग कर रहे हैं वो पूरी दुनिया देख रही है सर। जय हिंद, जय भारत। सर मैं एक ही बात कहना चाहता हूं आपको कि आप भारत के पंतप्रधान जी से निवेदन कीजिए कि आत्मनिर्भर भारत की शुरुआत EPS 95 पेंशनर्स के साथ हो सर। यही कहना चाहता हूं। Thank you so much. आशा करता हूं कि कांग्रेस पार्टी अभी तो भी गरीब पेंशनरों के साथ खड़े होंगी। और इंटक को चेक कर लीजिए सर, कभी गरीबों का साथ दिया है क्या, इंटक क्या कर रहा है वो चेक कर लीजिए आप। भारत का सबसे बड़ा मजदूर संघ, शेम ऑन दिस.